तो महायुद के मोर्चे पर 24 घंटे में ऐसा उलट फेर हुआ कि बलादिमिर पोतिन और यूकरेन के राष्टपती जेलन्स की दोनों देखते रह गए ये एक ऐसी लड़ाई है जिसमें सैनिक जमीन के अंदर बने रास्ते में छिप जाते हैं और दुश्मन की स्पीड को रोक देते हैं ऐसे युद जो हैं बहुत लंबे वाक्त तक चलते हैं लेकिन इसमें सैनिकों की बहुत खतरनाक और बुरी मौत होती है और ऐसी ही कुछ खौफनाफ तस्वीर आप युक्रेन से भी आने लगी है रूस ने युक्रेन को फटेख कर लिया है तो थोड़ा ठहर जाईए ये विडियो रूस ने जारी किया है लेकिन ऐसा ही एक विडियो युक्रेन की तरफ से भी जारी किया गया है युक्रेन ने भी विडियो में दावा किया है कि उसने जापोरीजिया में गाउं को जीत लिया है पुतिन और जेलिंस्की के अपने अपने दावें लेकिन सच्चाई क्या है ये हम आपको बताने वाले हैं आखेर युक्रेन का काउंटर ओफेंसिव कितना सफल हुआ अब तक युक्रेन के किस इलाके में युक्रेन की सैना कितना आगे बढ़ी ये सब हम आपको बताने वाले हैं पुतिन के उस दावे का सच भी बताने वाले हैं जिसमें कहा गया है कि युक्रेन का काउंटर ओफेंसिव पेल हो गया है दूसरी तरफ रमजान कादिरफ को एक नया टास्क नया प्रजेक्ट सौपा गया है ये खबर भी बता देगी क्या थिल युद्ध किस दिशा में आगे बढ़ रहा है सब कुछ हम आपको बताने वाले हैं लेकिन सबसे पहले हम रूस और युक्रेन के इस वीडियो वार का पूरा विशलेशन करेंगे जिलिंस्की युद्ध का वीडियो शूट करवा रहे हैं ताकि ये गाउं भी जीत जाएं तो प्रोपगेंड़ा में कोई कमी नहीं रखी जा सके ये वीडियो युक्रेन की तरफ से जारी किया गया है जिसमें साफ नजर आ रहा है कि अमेरिका की बनी हुई एक बक्तर बंद गाड़ी पर युक्रेन का सैनिक सबार है जिसके पास चिपकर गूली चलाने के लिए बक्तर बंद गाड़ी के अंदर ही राइफल मौजूद है ये डानिस्क का एक गाउं है जिसको फत्य करने का दावा युक्रेन की पाउच ने किया है युक्रेन की पाउच ने इन गाउं के मकानों के खंडरों पर युक्रेन के जंडे लगा दिये हैं ये एक ऐसा गाउं है जो फ्रंट लाइन पर था और इस इमारत पर रूस के सेनिकों ने कब्जा करके अपना बेस बना रखा था यद ने कैसे इसाली शान इमारत को बर्बाद कर दिया है कुरसियां टूटी हुई हैं पेंटिंग्स खराब हुचकी है लेकिन युकरेन के सेनिकों का जोश हाई है क्या हाल किया है युद्धनेस लाइबरेडि का यहां के दिवारें कोलियों की मार से जढ़ चुकी है किताबें और अलमारियां धोस्त हो चुकी है निजी तस्वीरें और किताबें धूल में समाच चुकी है सेनिकों के शव पड़ें एक एक दिवार पर तबाही के निशान है दिवारें धुमागों से फट चुकी है और इस वक्त भी युकरेन के सेनिक बेहद सावधानी से ये तलाश रहे है कि कहीं यहां अब भी कोई खत्रा तो नहीं है यहां फी दुश्मन की कोई आहट तो नहीं है दुश्मन की उधुमी यह ओर शंगर्श कैसी कहााने लिख रही है जो कई सदीयों तक इन्हें ही तस्वेरों के माध्यम से याद दी जाएंगी एक प्रोपगेंडा वीडियो है, जिसमें रूसके सैनिकों की लाशें भी साफ नजर आ रही है ये वीडियो जिलिंसकी ने पुतिन और पुतिन के सैनिकों को दराने के लिए जारी किया है लेकिन दूसरी तरफ रूस ने भी एक वीडियो जारी किया है ये वीडियो डॉनिसक का है लेकिन सवाल ये है कि आखे रूस ने डॉनिस्क का ही विडियो क्यों जारी किया दरसल डॉनिस्क के कुछ गाउं को जीतने की घुशना युक्रेन के द्वारा की गई थी यही वजा है कि पतन ने जान बूच कर डानिस्क के गाउं पर रूस के कबजे का विडियो जारी करवाया है। दरसल रूस ने दावा किया है कि उसने डानिस्क के नोवो डानिस्क के गाउं पर कबजा करने के अभियान को पुरी तरह से फेल कर दिया है। रूस का कहना है कि ये वो गाओं है जिसको काउंटर ओफिंसिमें वापस हासल करने की कोशिश यूकरेन की तरफ से की जा रही थी। रूस के पैसिफिक फलीट के सैनिकों ने रात भर हुए हमले का ना सर्फ सामना किया, बल्कि यूकरेन के सैनिकों को पीछे धकेल कर, यूकर कि यूकरेन के पार्ट का रूसाथ की पहांचर को अपड़ कि यूकर साल भाजाब कि यूकर का दो बार, टाम अजाओ से की उत्या हने ब्हांचर का प्शून के बहां़ जा यूकर का यू यू का ब आड़़न के पोलने का उनकों बहां है क्वार बा Genau, बहांचर को प्र बर दिसाटई तकज़ बई खास्की आपनी का उसी ही खाईयों में यूक्रेइन के सैनिकों को सबसे ज्यादा संधरश करना पर रहा है इस वीडियो के जवाब में यूक्रेइन की तरफ से टुटर पर एक और वीडियो वायरल करवाया जा रहा है तावा ये किया जा रहा है कि ये वीडियो भी रूस की बनाई गई एक खाई का है जिसमें रूस के सैनिक मौजूद है। वीडियो में दावा ये किया गया है कि युकरेन का एक सैनिक खाई में उतरता है और एक एक करके रूस के कई सैनिकों को धेर कर देता है। इस वीडियो ने भी पूरी दु ट्विटर हैंडल से एक और वीडियो वाइरल करपाया जा रहा है। दावा ये किया जा रहा है कि ये वीडियो जापोरीजिया के गाउं पर मिली युकरीन की जीप का है। रूस एक ही दावा कर रहे हैं और वो ये कि जापोरीजिया में जंग हुई है। लेकि रूस ने जो तस्वीरे दिखाई हैं उसमें रूस के सैनिकों को फाइरिंग रींज में दिखाया गया है। फ्रंट पर लड़ते हुए रूस के सैनिकों के तस्वीरे नजर आ रही है। रूस के सैनिक तरफ से ये दावा किया गया कि युकरीने जापोरीजिया पर ही सबसे बाला हमला किया है। लेकिन उसका ये हमला पुरी तरह से तेल हो गया। मैं बैनोंड़ındaोनर्पायोम इात्तॉустить बैंका ब Sus 1988 बाल से वे आまり झाल रही है से वेंगकी पात्यां का पुरीचा प्रू अचल पले उन्हाव refers हैं स thousand सेवीरे उसे दे इस smoothie आइमिक्स आइमिक्स 10 ताक्जे बूल ए खास्की काउंटर ओफेंसिव की हकीकत गया है यह हम आपको विस्तार से समझाते हैं दरसल उक्रीन सबसे बड़ी मुश्किल यह है कि उसकी अपनी एरफोर्स पहले ही लगभा खत्म हुचकी है कुछ लड़ा को दिमा युक्रीन के ब यानि लड़ाकों विमानों के भी आवेश्कता होती है क्योंकि अगर लड़ाकों विमानों का सपोर्ड नहीं मिलता है तो दुश्मन के लड़ाकों विमान ग्राउंड आर्मी को नेस्त नावूद कर देते हैं ऐसे ही युकरिम के युद्ध में जलिंसकी की आर्मी के साथ हो रहा है जलिंसकी की आर्मी काउंटर ओफंसिव में पेल इसलिए थाबिध हो रही है क्योंकि रूस के लड़ा कुमानों ने जलिंसकी की फाच के भूज मेंट को बहुत धीमा कर दिया है दूसरी तरह चेचन्या के मीडर रमजान कादिरफ के बारे में बहुत बड़ा समाचार आया है रमजान कादिरफ अपनी अखमत रेजिमेंट की अखमत फोर्स को एक स्पेशल प्रोजेक्ट में लगा दिया है रूस के अंदर युकरेन के बॉर्डर के पास ही एक इलाका है बेल गोरेड जहां पर कई बार युकरेन हमले करता रहा है अब इस इलाके की सुरक्षा की जिम्मेदारी पुतिन ने कादिरफ को सौप दिया है और कादिरफ ने अपने स्पेशल इलीट कमांडो को यहां भीज दिया है यह पैसला पुतिन ने इसलिए किया है ताकि जलिंस्की को इतना तगड़ा जवाब मिले कि वो कभी दोबारा रूस के अंदर हमला करने की सोच भी ना सके